हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि हम Psychology कर रहे थे, यानी कि आपका शिक्षा मनोविज्ञान करवा रहा था, उससे रिलेटेड मैंने आपको टॉपिक कई करवा दिए थे, जो कि लास्ट टॉपिक हमने करा था, जो कि अलग-अलग से शाब्दिक और अशाब्दिक प्रकार के कितने टेस्ट होते हैं उसके बारे में बात करा था। और आज हम बात करेंगे नेक्स्ट चैप्टर हमारा व्यक्तित्व यानी कि पर्सनैलिटी से किस प्रकार का थ्योरेटिकल पोर्शन होता है और कौन-कौन से यहाँ पर सिद्धांत दिए गए हैं उसके बारे में बात करेंगे। ओके, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक क्या है, व्यक्तित्व यानी कि पर्सनैलिटी। अब ध्यान रखिएगा ये पर्सनैलिटी से कहां कहां कौन से क्वेश्चंस आपसे पूछे जा चुके हैं वो मैं आपको समझाते हुए पढ़ाता हुआ चलूंगा। जैसे कि व्यक्तित्व शब्द लैटिन भाषा के परसोना से, पहला क्वेश्चन व्यक्तित्व जो शब्द है वो कहां से लिया गया है, तो लैटिन भाषा से लिया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। व्यक्तित्व शब्द लैटिन भाषा के परसोना से लिया गया है। परसोना का अर्थ क्या होता है, मास्क, मतलब चेहरा या नकाब होता है। इंपॉर्टेंट, किससे लिया गया, परसोना से। कौन सी भाषा से, लैटिन भाषा से। मतलब क्या होता है, मास्क यानी कि चेहरा और नकाब होता है। अर्थात नाटक करते समय नायक जिसको पहनते हैं थे, इस आधार पर व्यक्तित्व का संबंध पहनावे से जोड़ दिया गया। फॉर एग्जाम्पल, आप अदर अदर एक्टर को देखते हो या फिर किसी ऐसे कर्ता को देखते हो जो कि अलग प्रकार से स्टाइल से किसी रूप में ढल जाता है। जैसे कि आपका कोई फेवरेट एक्टर होगा या मूवी वगैरह देखते होंगे तो आपने देखा होगा निजी जीवन में उनका कुछ व्यवहार अलग होता है, लेकिन वहां पर जिस प्रकार का वो रोल निभाते हैं उस रोल में वो आ जाते हैं, जिसके लिए वो अपनी पर्सनैलिटी भी उसी में चेंज परिवर्तन कर लेते हैं। तो उसी को क्या कहा गया था, व्यक्तित्व यानी कि पर्सनैलिटी कहा था। अर्थात जिसका पहनावा अच्छा होता था उसका व्यक्तित्व भी अच्छा माना जाता था, किंतु ये जो विचार है वो अधिक समय तक मान्य नहीं माना गया या नहीं हुआ इसका। क्यों? क्योंकि देखो आपके पहनावे के ऊपर ये नहीं बताया जा सकता कि आपका जो पहनावा अच्छा है तो आपका व्यक्तित्व यानी कि पर्सनैलिटी भी कैसी होगी, अच्छी होगी। इसका कहना ये पूर्ण रूप से सही नहीं होगा और ना ही माना गया इसको ज़्यादा समय तक। ओके, फिर कुछ समय बाद व्यक्तित्व की कुछ अन्य परिभाषाएं दी गई, जिसमें 1937 ईस्वी में, ध्यान रखिएगा 1937 ईस्वी में ऑलपोर्ट ने व्यक्तित्व की 49 परिभाषाओं का विश्लेषण करने के बाद व्यक्तित्व की 50वीं परिभाषा प्रस्तुत की और ऑलपोर्ट की परिभाषा व्यक्तित्व की सबसे मान्य परिभाषा है। क्या है यहाँ पर ध्यान रखिएगा, कब की गई थी, 1937 में की गई थी। किसके द्वारा, ऑलपोर्ट के द्वारा। कितनी परिभाषाओं का विश्लेषण करने के बाद, 49, 49 परिभाषाओं का विश्लेषण करने के बाद उसने अपनी 50वीं परिभाषा दी और पर्सनैलिटी यानी कि व्यक्तित्व जो था उससे रिलेटेड जो ऑलपोर्ट की परिभाषा थी वो सबसे ज्यादा मान्यता प्राप्त होने वाली परिभाषा मानी गई।
तो क्या थी वो परिभाषा? तो ऑलपोर्ट के अनुसार व्यक्तित्व व्यक्ति के भीतर उन मनोशारीरिक तंत्र का ज्ञानात्मक संगठन है जो वातावरण के साथ अपूर्व समायोजन का निर्धारण करता है। अब यहाँ पर देखो, क्वेश्चन को समझने की कोशिश कीजिएगा कि इसने बोला क्या है। तो इसने बोल रखा है कि व्यक्ति के व्यक्तित्व के भीतर मनोशारीरिक तंत्र, यानी कि जो आपका शरीर है, जो आपका पूरा का पूरा मानव ढांचा है, उसमें जो आपका ज्ञानात्मक संगठन होता है, यानी कि उसमें जो आप परिवर्तन लाते हो एज ए सामने वाला वातावरण देखकर, यानी कि जिस प्रकार की आपके सामने उपस्थिति होती है, जिस प्रकार का आपके सामने स्थिति होती है, उसके अनुसार आप अपने शरीर में जो परिवर्तन लाते हो, जो अपने मनोनिक शारीरिक तंत्र के अंदर जो आप चेंज लाते हो, अपूर्व समायोजन मतलब वातावरण के साथ जिस प्रकार की स्थिति है आपके सामने, उस प्रकार का चेंज लाकर उस स्थिति में ढालने की अपने आप को कोशिश करते हो, उसी को क्या कहा जाता है? पर्सनैलिटी कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल आपने जब देखा होगा कि आप कुछ है ना अपने घर में चोरी कर रहे हो, मतलब आइसक्रीम वगैरह चुपके से खा रहे हो, मम्मी वगैरह ने मना कर रखी है और आइसक्रीम निकाल कर आप आराम से खा रहे हो और पीछे से आपको ऐसा लगता है कोई देख रहा होता है और कोई आपको पीछे से निकल के आ जाता है, तो तुरंत आप एकदम ऐसे खड़े हो जाते हो और वहां पर बोलते हो हाँ जी क्या हुआ, तो ऐसे बिल्कुल नादान से बनते हो कि आपने कुछ किया ही ना हो। तो क्या हो जाता है, आपने अपनी जो स्थिति थी, आपका जो वातावरण था उस समय का, उस वातावरण में ढलने के लिए आप ऐसा करने लग गए कि आपको कुछ पता ही ना हो। ओके, तो उसी प्रकार से जो एक्टर होता है उसके सामने जिस प्रकार की परिस्थिति होती है उसी परिस्थिति में ढलने के लिए वो क्या करता है, वो मान आपका मनोशारीरिक तंत्र में ज्ञानात्मक संगठन करके वातावरण में समायोजन या संयोजन होने का वो कार्य करता है या निर्धारण करता है। इस परिभाषा के निम्नलिखित निष्कर्ष निकाले जा सकते हैं, यानी कि जो परिभाषा है इस परिभाषा के अनुसार क्या-क्या बातें इसके सामने आती हैं। तो पहला, व्यक्तित्व में शारीरिक व मानसिक गुण दोनों हैं, ध्यान रखिएगा, क्योंकि आपका शरीर यानी कि जिस प्रकार की आपके सामने परिस्थिति आती है उसी प्रकार से आप क्या करते हो, अपने सोच में और अपने शरीर में बदलाव ले आते हो। तो वो क्या है, आपका शारीरिक और मानसिक दोनों गुण क्या होते हैं वहां पर शामिल होते हैं। गुणों का यह संगठन परिवर्तनशील होता है। क्यों? क्योंकि आज आप किसी और रोल में हो, कल किसी और में होगे, परसों किसी और में रोल में होगे। तो जिस प्रकार की आपके सामने परिस्थिति होगी उस गुण के आधार पर आप क्या करोगे, अपने बिहेवियर में, अपनी पर्सनैलिटी में क्या लाओगे, चेंज लाओगे। नेक्स्ट है, वातावरण के साथ व्यक्तित्व अपने ढंग से समायोजन करता है। ये तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जिस प्रकार की आपके सामने परिस्थिति होगी, मतलब जिस प्रकार का आपके सामने वातावरण होगा, उसी वातावरण में ढलने के लिए तो आप उस प्रकार की कोशिश करोगे। जैसे कि एक्टर वगैरह होते हैं, एक्टर क्या करते हैं, जिस प्रकार की परिस्थिति होती है, रोने का तो रोना, हंसने का तो हंसना, मारने का तो मारना, कॉमेडी करने का तो कॉमेडी करना। तो जिस प्रकार का वातावरण होता है उसी प्रकार से अपने व्यक्तित्व को क्या करते हो, ढालने के लिए कोशिश में लगे रहते हैं, समायोजन करने की कोशिश करते हैं। तो पूरी की पूरी परिभाषा से ये निष्कर्ष तीनों के तीनों निकाले गए। अब इसी के आधार पर जो कि आपके जो व्यक्तित्व थे वो आपके समय के अनुसार बीते हुए समय में भी, भी आपके जो व्यक्तित्व के थे उसके पार्टीशन करने के लिए, मतलब उसका अध्ययन करने के लिए उसको भागों में बांटा गया। तो व्यक्तित्व के कुछ सिद्धांत भी दिए गए थे। तो ध्यान रखिएगा, वैसे पर्सनैलिटी के जो आपका व्यक्तित्व था उसको आपको निम्नलिखित प्रकार में बांटने के लिए काफी प्रयत्न करे गए, जो कि मुश्किल था, लेकिन कुछ सिद्धांत आपके सामने लाए गए। जैसे कि कौन-कौन से? पहला द्रव्य के आधार पर, जो कि किसने दिया है? हिप्पोक्रेट्स ने दिया है। दूसरा शारीरिक संरचना के आधार पर, जो कि किसने दिया है? क्रेश्मस एंड सेल्डर। इन दोनों ने अलग-अलग दिए हैं, दोनों को मैं आपको डिफरेंट करके वो समझाने की कोशिश करूंगा। तीसरी मानसिक गुणों के आधार पर, जो कि किसने दिया है? युंग ने। और चौथा व्यक्तित्व का आधुनिक प्रकार, जो कि फ्राइडमैन और रोसरमैन ने दिया है। इंपॉर्टेंट है, चारों के चारों आपके व्यक्तित्व के सिद्धांत है और इन्हीं के बारे में हम विस्तार से पढ़ने की कोशिश करेंगे। ओके, तो आज जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे पहला द्रव्य के आधार पर, जो हिप्पोक्रेट्स ने व्यक्तित्व के सिद्धांत को बांटने की कोशिश करी थी उसको। तो आज का पहला हमारा क्या है? द्रव्य के आधार पर। पहला क्वेश्चन किसके द्वारा बांट दिया गया था ये? तो हिप्पोक्रेट्स के द्वारा दिया गया था। तो ध्यान रखिएगा 400 बीसी, ध्यान रखिएगा 400 बीसी, 400 ईसा पूर्व पहले दिया गया था। तो 400 बीसी में हिप्पोक्रेट्स ने द्रव्य के आधार पर व्यक्तित्व को बांटने का प्रयास किया। यह सबसे पहला प्रयास था इतिहास का। तो अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे पहले व्यक्तित्व को बांटने का प्रयास किसने करा था, तो हिप्पोक्रेट्स ने किया था, जो कि द्रव्य के आधार पर था और इतिहास का पहला वो व्यक्तित्व का प्रकार को बांटने के लिए उनका प्रयास था। हिप्पोक्रेट्स के अनुसार मानव शरीर में चार प्रकार के द्रव्य पाए जाते हैं। जिस द्रव्य की अधिकतम मात्रा होती है व्यक्तित्व वैसा ही होता है। यानी कि आपके हिप्पोक्रेट्स के द्वारा बोला गया था कि शरीर के अंदर मानव के चार प्रकार के द्रव्य पाए जाते हैं। जिस द्रव्य की मात्रा अधिकतम होगी, जिस द्रव्य का अधिकतम रूप में उसके शरीर में मिलेगा, वही उसी प्रकार का उसका व्यक्तित्व होगा। तो कितने जो आपके चार प्रकार के द्रव्य बताए थे, वो चार प्रकार के द्रव्य कौन-कौन से थे? तो पहला था आपका पीला पित्त, दूसरा काला पित्त, तीसरा खून और चौथा कफ। ये चार प्रकार के द्रव्य बताए थे। तो इन द्रव्यों के आधार पर ही व्यक्ति की पर्सनैलिटी को मापने की वहां पर कोशिश की गई थी। कैसे? अगर व्यक्ति के अंदर पीले पित्त की मात्रा जो है वो अधिकतम मात्रा में पाई जाती है तो व्यक्ति का व्यक्तित्व किस प्रकार का पाया जाता है? तो चिड़चिड़ावादी होता है वो। यानी किसी भी बात पर देखा होगा कुछ व्यक्ति जल्दी गुस्सा हो जाते हैं, जल्दी चिड़चिड़े हो जाते हैं, तो वो किस प्रकार के व्यक्तित्व हो सकते हैं? पीले पित्त वाले व्यक्तित्व हो सकते हैं। दूसरा आपका काला पित्त। तो अगर किसी व्यक्तित्व में या किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व में काला पित्त अधिक मात्रा में पाया जाता है तो क्या होगा? तो वो निराशावादी होगा, मतलब हर चीज को नेगेटिविटी लेके चलेगा। किसी भी पेपर को देने से पहले, फॉर एग्जांपल सीटेट का पेपर देने से पहले ही सोचने लग जाएगा कि यार मुझसे नहीं होगा, ये होगा भी या नहीं होगा, ये काम मैं करूं या ना करूं, मतलब हमेशा वो नेगेटिव सारी चीजों को लेता हुआ जाएगा। तो काला पित्त ज्यादा होने के कारण क्या हो सकता है? निराशावादी हो सकता है। खून, अगर किसी व्यक्ति में खून अधिक मात्रा में है तो वो क्या होगा? आशावादी होगा, मतलब पॉजिटिव होगा, हर चीज़ को पॉजिटिव ले में चलेगा, हर चीज़ को करने से पहले पूर्ण विश्वास के साथ वो उस कार्य को करेगा, पूर्ण ध्यान के साथ, तो क्या होगा? वो आशावादी होगा। और नेक्स्ट और लास्ट बताया था कफ, यानी कि यदि किसी व्यक्ति के अंदर कफ ज़्यादा होता है तो उसका व्यक्तित्व किस प्रकार का होगा? निष्कृत्यवादी के प्रतीक का होगा। मतलब किसी भी प्रक्रिया के, किसी भी चीज़ के, किसी भी वस्तु के लिए जो आपकी प्रतिक्रिया देते हो आप, वो प्रतिक्रिया वो नहीं देगा, एज ए सुस्ती राम आलस बोल सकते हो जिसको आप, उस प्रकार से वो पड़ा रहेगा, निष्क्रिय पड़ा रहेगा, किसी भी चीज़ के लिए वो सक्रिय नहीं रहता है अगर उसके अंदर कफ की मात्रा ज़्यादा होती है। तो हिप्पोक्रेट्स ने इस चार प्रकार के बारे में बताया था, पीला पित्त, काला पित्त, खून और कफ। इस चार प्रकार के आधार पर उन्होंने व्यक्तित्व को बांटने की कोशिश की गई, लेकिन कुछ समय बाद इसको क्रिटिसाइज भी किया गया, कुछ इसकी आलोचना भी की गई। क्यों? क्योंकि देखो हिप्पोक्रेट्स ने केवल यह बताया था कि इस पित्त के अधिकतम मात्रा पाए जाने पर व्यक्ति इस प्रकार का होता है या इस प्रकार के पित्त पाने पर इस प्रकार के व्यक्ति का व्यक्तित्व देखने को मिलता है, लेकिन उन्होंने ये कहीं पर भी साबित नहीं करा था कि किसी व्यक्ति के अंदर जो पित्त है वो होता भी है या नहीं होता, और होता भी है तो कितनी मात्रा में होता है, ये उन्होंने कभी भी साबित करके नहीं दिखाया था। इसलिए इसको कुछ समय के बाद क्या किया जाने लगा, क्रिटिसाइज करने जाने लगा, मतलब इसकी आलोचना की गई। और फिर इसके बाद में क्या दिया गया, शारीरिक संरचना के आधार पर बांटने की कोशिश करी गई व्यक्तित्व को, जो कि किसके द्वारा दिया गया था, शेल्डन और क्रेश्मस के द्वारा दिया गया था। वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में, जो कि आज हमारी बस यहीं तक ही क्लास थी, ओके, जो कि द्रव्य के आधार पर था आज का पहला। बाकी जो तीन है उसको कोशिश करूंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में पूरा का पूरा कंप्लीट कराने के लिए। जो ये आपका पर्सनैलिटी चैप्टर है, व्यक्तित्व वाला चैप्टर है, वो काफी बड़ा है, काफी ब्रॉड चैप्टर है, तो काफी जल्दी इसको कराने की कोशिश मैं आपको करूंगा, ओके। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाके वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आपके मन में वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। अगर आपने चैनल को अब तक Subscribe नहीं कर रखा तो जल्दी से Subscribe कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।